नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब बेहतर होंगे और पढ़ाई लिखाई भी बेहतर कर रहे होंगे। तो ALP जो है फॉर्म तो आ ही चुका है, सबको पता है कि फॉर्म आ चुका है और सभी लोग इसमें लगे हुए भी हैं। जो आप लोग का मुद्दा है, चार पांच चीजों को रखा गया है। rrb पटना बोर्ड ने बुलाया भी, मीटिंग भी हुआ जिसमें उसने आश्वासन भी दिया कि नहीं इन सारी चीजों पे की जाएगी। उधर जो रनिंग लोको पायलट का जो यूनियन है उसने भी दिया है कि दिसंबर 2023 तक 16,000 समथिंग जो सीटें हैं वो अवेलेबल है, तो इतना कम भर्ती निकालना उचित नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमको रिजल्ट जो मिल रहे हैं वो पॉजिटिव ही रिजल्ट मिल रहे हैं और लगातार आप लोगों ने ट्वीट भी कर रहे हैं, किया है, जिसके कारण ये सारी चीजें हो पाई हैं। बिना आप लोगों के कारण ये हो नहीं पाएगी। जैसा कि आप लोगों ने ट्वीट भी किया, हमने भी ट्वीट किया, काफी लोगों ने, सब लोग मिल के ट्वीट किए। दो चीजें हम लोगों ने ट्वीट, ट्वीट पे ट्रेंड भी करवाए, increase railway vacancy, ALP vacancy और गिव एज रिलैक्सेशन। बाकी तीन चार चीजों का मांग रखा गया है, जिसमें आपका है ALP वैकेंसी का इंक्रीज करना, दूसरा है आपका technician का जो सीट है उसको ऐड करना, तीसरा है आपका एज रिलैक्सेशन वाला मुद्दा जो कि भी उसको भी सुन रहे हैं लोग कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि उचित भी है। हम लोग जो मांग रखे हैं वैसा नहीं है कि कुछ उल्टा सीधा मांग रहे हैं, कुछ उल्टा सीधा डिमांड कर रहे हैं, उचित चीजें मांग रहे हैं। और भी एक आध चीजें ऐड की गई जिसमें कि बोला गया कि अगर आपको इसी तरह से वैकेंसी निकालनी है भाई तो ठीक है, इसमें आप कैलेंडर जारी कर दो कि हर एक साल वैकेंसी लेंगे, हर एक साल इतना इतना ही सीट दो, लेकिन हर एक साल दो, और पिछला जो छह साल में वैकेंसी नहीं दिए हो उसका एक बार मिला करके इस बार दे दो, आगे कम कम वैकेंसी दो लेकिन हर साल दो। तो कैलेंडर का भी डिमांड किया गया। तो सारी चीजें पे बात चल रही है और हम शुरू दिन से ही जब से वीडियो बना रहे हैं, जब से आप लोग देखे होंगे, बीच में मेरे वीडियो भी नहीं आया, अभिषेक सर वीडियो लेके आ रहे थे तो हम वीडियो नहीं लेके आ पाए थे क्योंकि हम यहाँ पे थे नहीं। तो हम वीडियो जब से बना रहे हैं तब से हम बार बार आप लोगों को कह रहे हैं कि पढ़ाई करते रहना है। देखिए लड़ाई तो लड़ रही है, लड़ाई तो जारी रहेगा। अब लड़ाई करने के चक्कर में अगर पढ़ाई बंद कर दे तो वो गलत बात है, क्योंकि सिलेक्शन केवल लड़ाई लड़ने से आपको नहीं हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि 2018 में जो इतने सारे सीटें आई तो ऐसा नहीं है कि जितने लोग थे सबका सिलेक्शन हो गया, उन्हीं का सिलेक्शन हुआ जिन्होंने लड़ाई भी लड़ा और साथ में पढ़ाई भी किया। तो इस बार भी उन्हीं का सिलेक्शन होगा जो लड़ाई भी लड़ेंगे और पढ़ाई भी करेंगे। बात समझ में आ गया? तो इसलिए आपको पढ़ाई करते रहना है। थंबनेल में आप लोगों ने देखा होगा कि अब आगे क्या करना है। तो ट्विटर पे अभी भी ट्वीट हो रहा है, कोई रुका नहीं है। ट्विटर पे लगातार ट्वीट होते रह रहे हैं। सभी सर लोगों ने, गुरुजन लोग भी वीडियो बनाए, ट्विटर पे ट्वीट भी किए, काफी लोग निकल के आगे आए हैं, सब लोगों ने बात किया है और सभी लोगों को हम धन्यवाद भी देना चाहेंगे, धन्यवाद भी कहना चाहेंगे, बहुत बहुत आभार भी प्रकट करेंगे कि सभी लोगों ने साथ दिया है। ऐसा नहीं है कि जो railway के लिए नहीं पढ़ाते उन लोगों ने साथ नहीं दिया, उन लोगों ने भी साथ दिया है। ssc के लड़के भी ट्वीट किए हैं। तो सबको सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहूंगा कि आप सभी लोग को धन्यवाद।
बहुत सारा धन्यवाद, बहुत सारा आभार प्रकट करूंगा। और वीडियो पे आकर के कुछ लोग कमेंट करते रहते हैं कि कोर्स बेचने आ गए, तो भाई उनके लिए भी हम बता दें कि ये कोर्स जो है ना मेरा, ये जो कोर्स आप देखते हैं तो कोर्स आज हम नहीं लॉन्च किए हैं। ALP का कोर्स हम लोग के पास बहुत पहले से लॉन्च है, बहुत पहले से चल रहा है और बहुत पहले से लड़के जुड़े हुए हैं, हजारों की संख्या में लड़के जुड़े हुए हैं। आप इसमें देखेंगे, जो इसमें जो railway का कोर्स है इसमें जाकर के देखेंगे तो हजारों लड़के हैं। ऐसा नहीं है कि railway का कोर्स आज फॉर्म आया तो हमने कोर्स लॉन्च कर दिया, ऐसा कुछ नहीं हम लोगों ने किया है। जो हम पढ़ा रहे हैं वो जो लड़के जुड़े हुए हैं तो उनको तो पढ़ाना पड़ेगा, और शुरू दिन से ही हम कह रहे हैं कि पढ़ाई बंद नहीं करना है, और हम ही पढ़ाना बंद कर दे तो फिर हम ही अपने बात पे गलत हो जाएंगे। तो इसलिए हमने पढ़ाना भी जारी रखा है। लगभग लगभग कोशिश कर रहे हैं कि सारी क्लासेस ले लें हम, जो भी क्लासेस हमारे चल रहे हैं, क्योंकि जो सिलेक्शन का बात होता है तो सिलेक्शन जो होता है वो पढ़ाई से ही होता है। ये जो सिलेक्शन हम बार बार दिखाते हैं आप लोग को कि इतने सारे सिलेक्शन है, केवल barc में इतना सारा रिजल्ट आया, तो ये रिजल्ट आने के रीजन क्या है? पढ़ाई जो की है उनका रिजल्ट आया है। और ऐसा नहीं है कि आज हम railway का फॉर्म देखे हमने कोर्स लॉन्च कर दिया, ऐसा नहीं है। railway का जो कोर्स आप लोग देख पा रहे हैं, railway का कोर्स बहुत पहले से लॉन्च है। जो सीबीटी वन का कोर्स हो गया या math का मास्टर कोर्स हो गया, जिसका डिजाइनिंग इस तरह से किया गया है कि अगर आप एक बार इस कोर्स में पढ़ लेते हैं तो कोई एग्जाम बाकी नहीं रहेगा। यहां तक कि गारंटी कर रहे हैं ssc जीडी से लेकर के ssc सीजीएल तक का एक भी एग्जाम आप दे के आए और कहें कि हाँ आपके पढ़ाने से बाहर आ गया है, ऐसा नहीं है। रात दिन लड़के आकर के बता रहे हैं, सिलेक्शन भी ले रहे हैं, हर दिन सिलेक्शन हो रहा है, तो कहां से हो रहा है? कहीं ना कहीं पढ़ा रहे हैं हम तभी सिलेक्शन हो रहा है। और हाँ, अगर यहां से हो रहा है तो तो कोर्स बहुत पहले से लॉन्च है। ऐसा नहीं है कि हमने कोर्स आज लॉन्च कर दिया है, क्योंकि वीडियो पे आकर के कुछ भी बोल दो तो कुछ भी बोल देने से भाई नहीं हो जाता है, क्योंकि सब काम करना है। आपका काम जैसे लड़ाई लड़ना है और पढ़ना है, वैसे ही मेरा काम भी है लड़ाई भी लड़ना है और साथ में पढ़ाना भी है। अगर हम पढ़ाना छोड़ दे तो फिर आप हमको नहीं पहचानेंगे। आप हमको क्यों पहचान रहे हैं? अगर आप हमारा वीडियो देख रहे हैं, अगर आप हमको अपना प्यार दे रहे हैं, आप हमारा साथ दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हम पढ़ाते हैं। अगर हम आपको ना पढ़ाएं, अगर हम किसी को ना पढ़ाते तो आज कोई मेरे वीडियो नहीं देखता, कोई हमको सुनने वाला नहीं रहता। आज जो इतने सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पेड क्लासेस में हो या YouTube के कोर्सेस में हो या YouTube क्लासेस में हो, YouTube पे भी हमने सारा कंटेंट करीब करीब पढ़ा दिया, आप लोगों ने देखा। बीच में मैनेजमेंट वीडियो हटा दिया है, तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। फिर से हम पढ़ाएंगे, हाँ इतना कर सकते हैं कि फिर से हम पढ़ा सकते हैं। तो इन्हीं सब बातों को लेकर के हम आए हैं कि आगे क्या करना चाहिए, क्या होने वाला है। और दूसरा चीज है कि आप लोग को बार बार बताते हैं, जो कमेंट में जाकर के या मैसेज भी बहुत सारे लोग करते हैं, easyway एप्लीकेशन नहीं तो easyway ग्लोबल एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड करें। जब वहां सर्च करेंगे तो दो एप्लीकेशन आएगा, easyway और easyway ग्लोबल। तो easyway ग्लोबल हम लोग का लेटेस्ट जो है पहले से चल रहा है, वो easyway ग्लोबल है। सारी चीजें easyway ग्लोबल पे आपको मिलेंगी। तो यहाँ से आप easyway ग्लोबल डाउनलोड करें। बाकी जो भी आपको यहाँ से जहां पे भी जो भी चीजें देखना है यहाँ से विजिट कर सकते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी हम जो मेन मुद्दा पे बात करने आए हैं वो यहाँ पे आए हैं कि हम लोग को आगे क्या करना है।
आगे पढ़ना है ना कि पढ़ाई नहीं करना है, बस केवल सीट बढ़वा लेने से सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा तो होने वाला नहीं है कि सीट बढ़ जाएगा तो सिलेक्शन हो जाएगा। सीट बढ़ेगा तो हाँ ज्यादा लोगों का सिलेक्शन होगा, लेकिन जो पढ़ेंगे उनका तो सिलेक्शन होना निश्चित है, उनको तो कोई रोक नहीं सकता है। ऐसा तो नहीं है ना कि जो पढ़ेगा उसका सिलेक्शन नहीं होगा। ऐसा तो है ना कि पांच हजार लोग तो ज्वाइन करेंगे ही करेंगे, छह हजार लोग, तो उनमें आप हैं या नहीं है, सीट बढ़ेगा तो उनमें आप आ पाएंगे या नहीं आ पाएंगे, वो डिसाइड करेगा आपका पढ़ाई। तो अब आगे क्या करना है आप लोग कमेंट करके बताएंगे। हमारा जहां तक राय है कि हम सबसे पहले लेकर के आने वाले हैं, एक दो दिन में ही आपको टाइम टेबल शेड्यूल सब कुछ बता देंगे। आप लोग इस पे बताएंगे पहले कमेंट करके कि क्या करना है। जैसे हमने प्लान किया है कि सबसे पहले ALP में जो 2014 2018 में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं टॉपिक वाइज हम आपको करवा दे पहले टॉपिक वाइज, क्योंकि अब बेसिक पढ़ने का टाइम नहीं रह गया। हम बार बार कहते हैं कि बेसिक अब अभी तक अगर आप नहीं पढ़े हैं तो बेसिक कहीं से पढ़ लीजिए जितना स्पीड में हो सके, क्योंकि अब बेसिक अगर ही आप पढ़ते रहेंगे तो फिर आपके पास टाइम नहीं है कि आप उतना लेवल तक पढ़ पाएंगे। अगर आप बेसिक नहीं पढ़े तो अब आपके साथ जल्दीबाजी करना होगा, कहीं से भी आप जल्दीबाजी में बेसिक पढ़ें जितना जल्दी हो सके, अगर अभी तक आप सो रहे हैं तो। और जो लोग पढ़ रहे हैं तो उनको कोई दिक्कत नहीं, उनको रिवीजन की जरूरत है, उनको प्रैक्टिस का जरूरत है। तो हम जहां तक सोच रहे हैं कि सबसे पहले आपको टॉपिक वाइज, क्योंकि 2014 और 2018 में जो भी ALP में क्वेश्चंस आए ALP और technician में, वो सारा आपको करवा दिया जाए पहले। जैसे परसेंटेज का उठाया जाए तो जितने भी 25-30 क्वेश्चन आपके 2014 और 2018 में आए वो सारा करवा दिया जाए। प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, उसी तरह से एडवांस पोर्शन भी, अलजेब्रा हो गया, त्रिकोणमिति हो गया, सारे क्वेश्चंस आपको करवा दिए जाए। उसके बाद अगर देखा जाए तो फिर प्रैक्टिस मिक्स क्वेश्चन का करवाया जाए, क्योंकि जब 2018 और 2014 का ALP का क्वेश्चंस आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि क्वेश्चंस का लेवल जो है बहुत ही नीचे है, और आपका एग्जाम जो होने वाला है वो 2024 में होगा। 2014 और 2018 में एग्जाम हुआ है प्रीवियस ईयर, और आपका जो एग्जाम होगा वो 2024 में होगा। तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा, तो क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा तो उस लेवल तक जाके आपको प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा। और इस बार जो ALP में चांसेस हैं तो एडवांस math को भी ज्यादा इंट्रोड्यूस करेगा, क्योंकि अर्थमेटिक से उतने लेवल के क्वेश्चंस नहीं बन पाते हैं। और आप पिछले पीछे एग्जाम में आप देख पा रहे हैं कि हर एग्जाम में एडवांस को अच्छे से इंट्रोड्यूस कर रहा है, एडवांस की तरफ क्वेश्चंस ज्यादा आ रहे हैं, तो एडवांस भी आपको अच्छे से तैयार करना होगा। बात समझ में आ रही है? तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि यहाँ पे जो हमारा डिसीजन है वो क्या सही है या नहीं है, क्योंकि उधर तो लड़ाई जारी है, सब लोग डिमांड भी कर रहे हैं, रात दिन लगे हुए भी हैं, और आपको भी हम यही कहेंगे कि आपको भी लगे रहना है। जब मौका मिले तो ट्वीट कर देना है, जब मौका मिले तो आपको टैग कर देना है, जब मौका मिले रिट्वीट कर देना है। सभी गुरुजी लोग ट्वीट कर रहे हैं, तो अगर आपको ट्वीट करने नहीं भी आता है तो किसी का भी जाकर के सबका रीट्वीट करते रह, कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उससे भी आपका काम होगा।
तो वो चीज तो करते रहना है, लेकिन ये भी जारी रखना है। तो हमने लिखा है कि अब आप लोग के लिए हम क्या करने वाले हैं, अभी नहीं तो कभी नहीं, और आप आगे क्या करना है। तो आगे हमको यही करना है कि लड़ाई जारी रखना है, लड़ाई लड़ते रहना है जब तक हमको सफलता नहीं मिलता है, और इधर पढ़ाई भी जारी रखना है जब तक हमको सफलता नहीं मिलता है। क्योंकि अगर आप केवल लड़ाई लड़ने के चक्कर में लगे हुए हैं तो आपका कुछ नहीं होने वाला है। और आप सोच रहे हैं कि फॉर्म भरे नहीं भरे, क्या करें क्या नहीं करें, तो भाई फॉर्म भी भरेंगे, सिलेक्शन भी होगा। बात समझ में आ रही है? तो इन्हीं सब कारण से हम आए थे और सोचे कि आप लोग से बात करें, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आगे क्या किया जाए, आप लोग क्या चाहते हैं, कि आप लोग का क्या विचार है, आप लोग का क्या डिसीजन है। और जो भी मुंह उठा करके आते हैं और उल्टा सीधा कमेंट करते हैं, तो भाई देखा करो कि सामने वाला इंसान कितना मेहनत करता है। ठीक है, पिछले दिनों अभी कुछ दिन से YouTube का क्लास बंद है, नहीं तो करीब करीब सारा कंटेंट हमने YouTube पे पढ़ाया है। और जिस तरह का कंटेंट पढ़ाया है, नहीं गारंटी के साथ कह सकते हैं ना कि वैसा कंटेंट तुमको कोई नहीं देगा YouTube पे। YouTube पे वही चीज लोग लेकर के आते हैं जिससे तुम अट्रैक्ट होकर के उनके कोर्स पे जाकर के शिफ्ट हो। हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हमने जो चीजें पढ़ाया हंड्रेड परसेंट पढ़ाया है। ऐसा कोई चीज नहीं आकर के किए कि एक दिन में दो दिन में परसेंटेज खत्म कर दिया, ऐसा ऐसा क्वेश्चन करवा दिए कि आप ही हो जाओ और उसके बाद जाकर के जीरो लेवल से उठा करके और उस लेवल तक क्वेश्चंस को करवाए हैं जहां तक आ सकते हैं। तो जो भी चीज हम करते हैं बेहतर ढंग से करते हैं और आगे भी करेंगे तो जो भी चीजें करेंगे बेहतर ढंग से करेंगे। तो इसलिए कमेंट कुछ भी ना किया करो। और कोर्स बेचना भाई, तो कोर्स तो बिकेगा ही, कोर्स बेचना है तो वो तो पीछे भी बेचते थे, वो तो कोर्स पहले भी आता था, अभी भी आएगा, आगे भी आएगा। तो अब इसमें क्या बुराई है, सब लोग कोर्स लेके आते हैं, सबका कोर्स आता है, तभी तो हम पढ़ाएंगे, तभी तो क्लासेस चलेंगी। लेकिन आपको क्या चाहिए, अगर आपको भाई पैसा नहीं है तो आप बताओ कि आपको क्या जरूरत है, आपको कोई मदद चाहिए तो आप बताओ। हाँ, आप कोई यहाँ पे हमको कमेंट करके बता दे कि हम राहुल सर के पास कॉल किए थे, डिस्काउंट के लिए नहीं हुआ है। कोई आकर के कह दे कि हम ऑफलाइन में गए हुए थे और राहुल सर से बोले और राहुल सर हमारा कुछ नहीं किया। गारंटी के साथ कह रहे हैं ना, वादे के साथ कि हर किसी का हुआ है, ऐसा किसी का नहीं है। भले मैनेजमेंट हमको बोलते रहती है कि आप ऐसा मत कीजिए, इससे ही होता है, लेकिन फिर भी हम करते हैं क्योंकि एक नेचर होता है इंसान का, प्रवृत्ति होता है, तो हम करेंगे, वही हमारा नेचर है। easyway ऑफलाइन क्लास 10 जनवरी तक आपको फ्री किया था कि जो भी पुराने हैं उनको फ्री कर दिया जाए, लेकिन अभी भी जो आ जाता है उसको हम यही कहते हैं कि आराम से पढ़ लो भाई, ज्यादा शोरगुल ना मचाओ, पढ़ लो चुपचाप, ई मत करो। कोशिश करते हैं कि उसका फ्री हो जाए और फ्री होता भी है।
तो इसलिए ऐसा कमेंट मत किया कीजिए, क्योंकि हमें भी हताहत करता है वो कमेंट, क्योंकि हम भी एक इंसान है, हमको भी बुरा लगता है, हमको भी हर्ट होता है। तो कुछ भी आकर के कमेंट करना उचित नहीं है। हाँ, हम लोग आप लोग के साथ अगर नहीं होते तब आप कहते कि आप क्या कर रहे हैं, तो आप लोग के साथ हम लोग लगे हुए हैं, हम भी रात दिन देख रहे हैं कि क्या इसमें किया जा सकता है। आगे मीटिंग चल रहा है, जो सीनियर हम लोग से है वो आगे आगे चल रहे हैं, तो उन लोग के साथ हमारा चलना हमारा भी काम है और आपका भी काम है, ठीक है। तो लड़ाई भी लड़ते रहना है, पढ़ाई भी करते रहना है, और पढ़ाई कीजिए, रुकिएगा मत। रहा बात हमारे तरफ से, तो हम लेकर के आ रहे हैं बहुत जल्द आपको इसी चैनल पे, ए, क्या कहलाता है आपका टॉपिक वाइज भी करेंगे पहले ALP के लिए, और फिर मिक्स क्वेश्चन का भी आपका प्रैक्टिस सोच रहे हैं करवा करवा दें, ताकि इस लेवल से आप तैयार हो जाएं कि आपका कोई दिक्कत ना हो। बात समझ में आ गई? तो चलिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोग क्या चाहते हैं। बात समझ में आया? बाकी लड़ाई जारी रखना है, लड़ाई लड़ते रहना है, लेकिन पढ़ाई रोकना नहीं है। पढ़ाई रोक के लड़ाई मत करो। अगर हम पढ़ाना बंद करके लड़ाई केवल लड़ेंगे तो तुम हमारा नहीं सुनोगे, ठीक है। और अगर तुम पढ़ाई बंद करके लड़ाई केवल लड़ोगे तो तुम्हारा भी कोई नहीं सुनेगा। तो इसलिए पढ़ाई जारी रखो और हम पढ़ाना जारी रखेंगे, बाकी दोनों मिलके लड़ाई लड़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिए फिर आगे मिलेंगे, अभी के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.